नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। गत 13 जुलाई को राजधानी patna की जो स्थिति देखने को मिली थी वो बेहद ही भयावह थी। बीजेपी के द्वारा Bihar Vidhansabha घेराव मार्च निकाला गया था, जिसके बाद जब स्थिति बेकाबू हुई थी तो patna के डाकबंगला चौराहे पर प्रशासन ने न आओ देखा था न ताव और जमकर लाठियां बरसाई थी। आंसू गैस के गोले दागे गए थे, वाटर कैनन का इस्तेमाल किया गया था और इस लाठीचार्ज की प्रक्रिया में बीजेपी के कई कार्यकर्ताओं से लेकर कई विधायक, एमएलसी और सांसदों पर भी लाठियां बरसाई गई थी, जिसके बाद bihar की सियासी सरगर्मी काफी तेज हो गई। बीजेपी बौखलाहट में है और लगातार सरकार पर एक के बाद एक हमले करते जा रही है। इतना ही नहीं, बीजेपी कार्यकर्ता विजय कुमार सिंह की मौत का जिम्मेदार भी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को ठहराया गया, उन्हें हत्यारा बताया गया और अब याचिका दायर की गई Supreme Court में, जिस पर अब से कुछ ही देर में सुनवाई होनी है और आज बड़ा फैसला सामने आ सकता है। फैसला इस बात को लेकर कि क्या इस मामले की उच्च न्यायिक जांच होगी, क्या कुछ खुलासे होंगे, आज की सुनवाई में फैसला किसके पक्ष में जाएगा, क्या होगा। दरअसल बीजेपी के विधानसभा मार्च के दौरान हुए लाठीचार्ज मामले पर Supreme Court में आज सुनवाई होगी। बीजेपी कार्यकर्ता भूपेश नारायण ने इस मामले में 20 जुलाई को Supreme Court में याचिका दाखिल की थी। Supreme Court ने याचिका स्वीकार कर लिया था। 25 जुलाई को इस मामले की पहली सुनवाई हुई थी। याचिकाकर्ता के वकील वरुण कुमार सिन्हा ने इसकी जानकारी दी है। भाजपा कार्यकर्ता भूपेश नारायण ने Supreme Court में याचिका दायर की है। अपनी याचिका के जरिए उन्होंने इस पूरे मामले की सीबीआई या एसआईटी से जांच की मांग की है। उन्होंने bihar के cm nitish kumar और डिप्टी cm tejashwi yadav को भी इस मामले में पक्षकार बनाया है। मुख्य सचिव और डीजीपी के खिलाफ एफआईआर दर्ज करने की मांग की गई है। दरअसल 13 जुलाई को जहानाबाद जिले के बीजेपी नेता विजय सिंह की विधानसभा मार्च के दौरान हुए लाठीचार्ज से मृत्यु हो गई थी। साथ ही बीजेपी सांसद जनार्दन सिंह सिग्रीवाल, Bihar Vidhansabha में नेता प्रतिपक्ष vijay kumar sinha समेत पार्टी के कई नेताओं को चोटें आई थी। बीजेपी नेता की मौत के बाद पार्टी नेताओं ने दावा किया था कि पुलिस लाठीचार्ज में उनकी मृत्यु हुई है, जबकि patna जिला प्रशासन का कहना है कि उनके शरीर पर कोई चोट का निशान मिला ही नहीं। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में हृदय गति रुक जाने से मौत का कारण बताया गया है। लाठीचार्ज को लेकर बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने 4 सदस्यीय जांच कमेटी भी बनाई थी, जो अपनी रिपोर्ट उन्हें सौंप चुका है।
विजय कुमार सिंह की मौत का राज खुल चुका है, जहां जिला प्रशासन ने यह साफ कह दिया है कि मौत लाठीचार्ज से नहीं बल्कि हार्ट अटैक से हुई है। शरीर पर कोई चोट के निशान नहीं है, लेकिन बीजेपी इस बात को मानने को तैयार नहीं है। अब ये पूरा मामला Supreme Court जा पहुंचा है, जहां 25 जुलाई के बाद आज सुनवाई होनी है। बड़ा दिन है आज। देखने वाली बात यह होगी कि किसके पक्ष में फैसला आता है और इस पूरे मामले की उच्च न्यायिक जांच होती है या नहीं। ये तो कोर्ट के फैसले के बाद साफ हो पाएगा। जो भी कुछ अपडेट इस खबर से रिलेटेड सामने आएगी वो भी हम आप तक जरूर पहुंचाएंगे। फिलहाल के लिए इजाजत दें, नमस्कार।